अबुआ कि अबुआ इस प्रिविए पीटियो भी इस इसके हैं वार्किंग अफ़किटर इस बेस्ट और आइक्टियोशित लिए प्रिविए वीडियोश प्रेशनें और आउपूट का जो फंड आपने था वह सम्झागा फिर हमने कुछ डिपीशन देखें जैसे वाट इस what is computer, what is hardware, what is software और जो computer का जो basic components है उसके बार में बताएं गया जो आपके books में already discuss किया गया है उसे आप read करें और every students ये बताया जाता है कि जो ही teachers बढ़ाते हैं जो हम लोग बता रहे हैं वो already हम लोग book से बताते हैं या कुछ थोरे सी extra हमारे पास जो knowledge है उसके तुरू हम explain करते हैं पर आप ज्यादा से ज्यादा book को read करें जितना ज्यादा आप book को read करेंगे उतने ज्यादा आपको उसमें knowledge होगी और आपका पंडा या कि जो आपको जो concept है वो clear होगा और उससे आपनी knowledge बढ़ेगी यह है कि आप सिर्फ teachers को depend हो रहा है आप ज्यादा से ज्यादा book को read करेंगे तो हमने बताया थे इसके पहले वीडियो में कि basic components के बारे में बताया था कि computer की जो है two basic components होते हैं hardware and software तो यह आपका concept हर जगा आपको मिलेगा कि hardware होता है और software होता है कि hardware के बारे में पढ़ते हैं फिर software के बारे में पढ़ते हैं individually और छोटे classes में वह वह होता है और जैसे आपर भी जाते हैं बित्तुरूज का एक chapters आपको परना होता है तो उन सब के बाद आप जब computer की बात करते हैं तो computer जो है वह आपका क्या है कि एक programmable machine इसमें बहुत सारे programs पहले से pre-recorded record होते हैं जो कि instructions के बाद वह आपका work उस pre-report instructions के थ्रूप करता है यानि कि आपको क्या instruct देना है वह instructions का उसमें पहले से pre-recorded होता है तो क्या है कि computer is a fast, speed, fast machine और accurate machine बहुत सारे चीज़े हैं जो computer speedly करता है और वह smart machine है तो उसका भी कोई एक reason होगा Reason क्या है कि उस reason मतलब उसके base पे computer के उस जो होते हैं वो features होते हैं और characteristics होते हैं जो उसका ही अपना होता है characteristics होते हैं तो चलिए देखना और today we will discuss about the features or characteristics उसी के बारे में हम पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे features और characteristics क्या है कौन कौन से कुछ certain features हैं जो हम यहां पे देख रहे हैं कि write दिया हुआ है जैसे आपको speed है accuracy है versatility है memory यानि storage है उसका अपना और tolerance है तो इसके बारे में हम थोड़ा सा detail में पढ़ेंगे कि यह है क्या है पहले हम बात करेंगे students speed की speed normally आपको speed वर सही बता चलता है कि speed जैसे आप लोग देते हैं काफी high speed में cycle चलाते है guide speed क्या है train speed उससे ज्यादा है तो speed it can work very fast यहां computer की बात कर रहा है it can work very fast क्या है यह थोड़ी ज्यादा क्या होता है यह काफी तेज वर्क करता है इसकी speed working speed जो होती है वो काफी तेज होती है काफी इसकी ज्यादा होती है it has very high speed और इसकी speed होती है वो काफी high होती है okay now the second is accuracy क्या है यह accuracy accuracy means पहले word को आप समझे students accuracy क्या है what is accuracy accuracy means होता है आपको accurate सही मतला बिल्कुल perfect answer accurate इसका answer क्या होता तो it is an accurate machine यह बिल्कुल perfect machine है it can do a lot of calculations without making any mistakes okay यानि कि यह बहुत सारे works को calculations को करता है without mistakes यह बहुत बढ़ी बात है without mistakes यानि कि कोई भी mistakes नहीं होता है इससे जब यह calculations करता है how about computer give incorrect results कब देता है कब देता है incorrect results जैसे computer gives incorrect results तो incorrect results when incorrect input is clear क्या होता है यानि कि अगर आप इसमें गलत information देंगे guard-based value इसमें इंशर्ट करेंगे तो आपका results भी हमेशा गलत ही होगा और वह wrong होगा तो without आपका इंटरी इसका गलत results नहीं होता है तो यही आप दे रहा है कि आपका computer पर incorrect result होता है लेकिन कब होता है जब आप उसमें incorrect input to feed करते हैं तो लेकिन वैसे आपका जो है वो accurate machine है कोई बलती नहीं होती है इस क्वीडिस की अच्छी है memory जब हम memory की बात करेंगे students तो memory क्या है memory जो है वो storage capacity है storage उसका अपना एक तिमाइस है कुछ internal memory होते है उसके storage के कुछ external memory होते है इसको आपने अगले पिलों में next classes in next chapters में आपको डिसकस करेंगे memory क्या होता है it can store large amount of data and information in its storage space which is called memories क्या है वो large amount of data information को जो आपके द्वारा उसमें treat किये जाते हैं वो उसको store करता है और जहांपे वो store करता है उस space को उस चीज को हम memory बोलते है और यह memory आपके दो types को होते है external और internal जो कि आपके बाद में परेंगे secondary memory and primary memory यहाँ आपको memory की बात कर रहे है इसके memory काफी है ज्यादा space की होती है large amount की होती है जो कि उसमें ज्यादा से ज्यादा store होता है okay intelligence intelligence के बारे में परेंगे तो क्या है कि it can work continuously for hours without getting tagged यह काफी समय तक work करता है continue work करता है लेकिन हम जो है work करते हैं क्या होता है the speed and accuracy level इसकी जो speed है और accuracy level जो है of a computer remain the same same रहता है लेकिन कब तर even after it's working for many hours क्या है बहुत तहीं समय तब क्यानि कि अगर एक दिन दो दिन तिन आप चाहें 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 पांच गते इस से work करें इसके accuracy और इसके speed पे कोई पर नहीं पढ़ेगा यानि कि यह continue वैसा ही result देगा जितने result वो valid देता था तो क्या है यह कि आपको कि इतने बंके तर चलाएं ठकेगा नहीं इसकी accuracy और speed या कि इसके कोई effect नहीं आएगा तो यह इसका है deligency last versatility versatility word को हम समझे versatility को लोग बोलता है students आप चुने होगे कि आप आप यह students versatile versatility का मतलब होता है कि कई बुनों से भरा होगा यानि कि अगर कोई specific features हो कि यह feature जो है वो मैं पढ़ाते हैं दूसरा subject दीजिए उनसे नहीं होगा और कुछ features होते हैं जैसे कोई subjects दीजिए वो आपको अच्छा से पढ़ाएगा तो वो उसकी versatility हो यानि कि field उसकी ज्यादा हो गए वो कई चीजों को असानी से पढ़ सकता है उसकी singing अची है उसकी speech अची है वो सभी subjects को परहाता ठीक है तो वो क्या है वो आपका versatility है वही आप आता रही है versatility यानि कि computer जो है it can perform various types of jobs various types पहुं सारे jobs at the same time with the same speed and accuracy पहुं सारे बहुं सारे बहुं सारे बहुं same time में same speed में same accuracy से perform करता जाता है for example जैसे आप देख सकते है we can play games आप computer पे games खिर रहा है type text साथ में अगर game खिरना आपने बहुं किया type text कर रहा है उसके साथ साथ दूसरा अगर कोई बैटती है और उससे connected है दूसरे computer पे तो वो raw picture कर सकता है listen music कर सकता है same time on a computer यारे कि अगर आप प्रभी typing कर रहा हो तो वाइकरम में आपने क्या किया है song दिया song हो रहा है अगर कोई file और आप उसमें copy कर रहा है song भी चल रहा है copy भी हो रहा है और साथ में type in भी गर रहा है तो ये 3 work आपको simultaneously उसमें हो रहा है तो ऐसा जो features हो जैसे फ्रीज है तो फूलिंग करेंगा या अधर चीज है तो वह सिफ एक इस्पेस्टिक वर्ट के लिए बनता है जैसे आपको फूल पर यूज करते हैं अपना कौमर कुछ वर्ट के लिए वही आपको यूज बैंक में भी हो जाएगा काफी के वज़ए से ही इसका यूज भी डिफरेंट प्लेसे इस पर यूज को शूबड़ा थे इसको परनेकर को यूज रखर पहरा है काफी इस ने इसको डिस्वांज कि दिया होगा कि उसे जवान की सब्सक्राइब देते हैं इसको शॉट ली पढ़ते हैं इसको आपको पहले से यह समग पता है ठीक है तो इसमें आपका है राइट टेक्स यानि जा उसपर देश लिए सकते हैं वी करें डिफरेंट टाइपस प्लक में पाफ में पाल आपको बिक्टे हैं आपका है का फिसल से डिफरेंगी इसकें आपक्टेट आपकोलेस Вंक प्सक्राइब रहतारो प्लक मेंन इसат प्लक में नो कला उते हैं नो कि अपको नुझार के नैस r हैंटनू कर्ण जिए सब्सक्रा वी कूर अटिशन की पाल पर ड्रॉब दाइस seulement हमें ब्लम एक जिय उता है , उताल्ण दाइस कि न लग ज्टते हैं , हमें भी वह के लिए आप टार्पी कि अला हमें , छाले में प्लेश सी उता हमें , इमेल ,ऐसे अएंड बैसे लिए आप देशें कि ज़ए हमें , बन देशें , हमें ट्रॉब एमेल पर स रोपिटर्षे नी ही इद ने के थे पर कमेंकर को धुता है को अधरगलीगन Z k यह हुए हो दिपटारियो में आहिए कि को जी ऐसे से हूं चालिए यहिए ऐसे आपका कम्किटर के थरूप मेंना अज्डार geogra Хотя यह कोलें कर संहाए